किम छो बदावी फ्रेंड्स मजामा छोने तमने लोकोंने मेसेज मली जिया आसे कि अपनी नेक्स्ट यूनिट एक्जाम ए यूनिट फाइव औने यूनिट शिक्स नीचे अव यूनिट फाइव नो जे टोपिक छे ए टोपिक छे बोधात्मक प्रत्रियाओ बोधात्मक एटलेश केवी तो के बुद्धी ने लगती अने प्रक्रियाओने तो आपने चाणियेचे चीए आपने अत्यार सुधीनी अंदर वारमवार एक वस्तु तो जोयज छे के मनोविग्नान छे ए मानसना वर्तन अने मानसिक प्रक्रियावोनो विग्नानिक रिते अभ्यास करे छे अने आप अस्तु छे ए कोई व्यक्ती शू विचारे छे ए आपनने खबर केम पड़े छे तो के के एना वर्तन थी खबर पड़े छे हवे वर्तन बे प्रकारना होई छे एक प्रगट वर्तन होई छे अने बीजू अप्रगट वर्तन होई छे खणी वकद आपने गुस्तो आई वो होई, पर सामेवाड़ी व्यक्ति आपना करता मोटी उमर ने होई, आपने जेनू रिस्पेक्ट राखता होई ये ये वी होई, तो आपने मनमा मनमा गुस्तो होई, पर आपने गुस्तो व्यक्त न थी करता, एज वस तो आपनी फ्रेंड सीहाई था यहाई ऐगाए। तो ए प्रगतवर्तन थीओ। कि तमने गुस्ता आई हो तमें प्रगतवर्तन सुचेए। तो केके तमने कैक फील थिओ छेए, पण तम्हें तमारा चहरा उपर हाव भाव आवा देता न थी। तमें तमारा वर्तन नी अंदर ए वस्तु देखाडता न थी कोई ने जोई ने तमने हसु आवे वी भात थे तमने एनुँ ड्रेसिंग जोई नेम था एक आणके वाक अपड़ा पेरा चे तो तमें सामेवाडी व्यक्तिने खराब न लागे एकला मारतीन तमें काई वर्तन देखाड़ो नाई तो ये अप्रगट वर्तन केवाई चियारे तमाई तरत अच एक्स्प्रेस करी दियो छो तो ये प्रगट वर्तन थे केवाई हवे आमा एवु छे कोई व्यक्तिने प्रगट वर्तन होई एटले के देखाया आउतु हुए क्या आव्यक्ति आउँ वर्तन करें छे तो एनो अभियास बहुँ सरण छे परन्तु जे अप्रगट वर्तन छे एनों सिधु निरिक्षण थाई शक्तु नती दाखला तरी के तम एक लासमा बेठा चो तम एक लासमा बेठा बेठा कोई वि तो आप्रकार्नी वस्तु जे छे ए अप्रगट वर्तन ना पासा ने मानसिक के बोधात्मक प्रक्रिया केवामा आवे छे कारण के एमा शरीर छे एकोई प्रक्रिया करतू न थी मात्र मन छे एक प्रक्रिया करतू हुए छे तो आवधी बाबतो के भी चें, तो केके पुतीने लगती बाबतों चें एनली अंदर तमें कोई आपर वस्तू नूँ प्रत्यक्षी करों चें ऐटले के विजियॉलाइजेशन करों चेंğ ध्यान करों, स्मृती करों, विचारना करों. कोई तर्क क्रिया करो चो बरोबट तमारे कई कप्रष्ण थियो छे अने ए प्रष्ण ना विशेनो ब्रेंस्ट्रोमिंग चे निके कि एनो तमें तर्क करो, कोई समस्यानो तमें उखेल लावानो प्रयत्न करो छरूरी न थी कि अवधी बारनी जोई घणी वक्त एवुई होई कि तम्हें गणितनों दाखलों गणतावों, पिरियाड बदलाई गयो छे, तमारा मगजनी अंदर ओलों दाखलों जो जी हाले छे, कि यी दाखलों केम मारे सोल नो थियों गुरुजी ने थे जो, तो तमें तियां बेठा बेठा, तमारों नेक्स् पणे होय शकिए, दाखलों तरी के तमने कोई कई प्रश्णतियों होई, तो तमारा मझनमाथी ये वात च्छाथी ना होई, तो तमें विचारता हो गया, केम मारे सोल करूँ, संकल्प न घणतर, कोई पण वस्तु छे, इए मनमाने मनमा तमे विचारो छो, एनी संकल्पना तयार करो छो, कमारे कहीं क आउँ करूँ छे, तो ए पण बेठा बेठा तमें जया करता हो छो, ए बोधिक क्रिया छे, निर्णई प्रक्रिया, आपणे आउँ वारंवार करता हो ये, दाकला तरीके पिरियड शरू थियो, अने आपणा टीचरे टेस्ट ना मार्क आई पा, आपणने एम लाइगू के मारा मार्क ओछा छे, एटले आपणे मनमाने मनमा निश्चेई करी लेए, कि हवे आउती टेस्ट मा तो बताड़ी देऊ, तो आचे निर्णई प्रक्रिया छे, ए पण मा एक्टिट्यूड एप्रोच, तो एने केवामा आवे छे, बोधात्मक अभीगम, एकले के कोगनीटिव एप्रोच, एनी अंदर मानस छे, ए बुधिक शमता वाप्री, अने जे वस्तुन्या निर्णई उपर पोहँचे छे, एने बोधात्मक अभीगम केवामा आवे छे, आपने बधाज, एक या बीजीरी ते आ प्रकारनू वर्तन करताज होई ये छे, खाली भणती वक्तेज करता होई ये छे ये उन थी, आपने टीवी जोता होई ये तो ही, ते वो मनमा वीचारा हो तो है, को के तारक्पिता पुरू था से, पछी मारे आम करूँच, पछी मा शरीर काम करतू, नथी, शरीर तो तमे जहे जग्याये छो, ए जग्याये तमारी जहे सामाजिक डिसिप्लीन चे, ए डिसिप्लीन प्रमाणेश तमे बेठा चो, तो आजे आधुनिक मनो विग्णान नो उद्भव थयो, अने नो विकास थयो, एमा रचनावाद, संवेदन, प्रतिमा, आबधीज, मानसिक प्रक्रियाओ उपर भार मुकान होतो, आबधू आपने आगावना चेप्टर नी अंदर जोयूज छे, पन वर्तन वादी जे बी वोट्सन छे, एने आबधी वस्तुनो विरोध करता एम कितु, के मनो विग्णाने, मन अने मानसिक प्रक्रियाणो नेए, परंतु, वर्तन अने मात्र वर्तन नोज अभ्यास करवो जोई ए, आपना बीजा चेप्टर नी अंदर आवस्तु, आपने डिसकस करीती, के वोट्सन छे, एवू जमानत हता, के वानस ना, वर्तन नो अभ्यास करवो जोये, एटले मानस ना, मन नो थाये जाये तो एक वस्तू छे के वर्तन जो अभ्यास थावो जोये तो एय्मना केवा मुझब व्रतन एटले एवू वर्तन के जहे नुनिरिक्षण थाये शके तेवू प्रगट वर्तन अने छेनू निरिक्षण करी शकाई तेवाज वर्तन नो मनोविग्णाने अव्यास करवो जोईए आवी जीद ने लिदे थेईने उग्णिसोने पचासना समय गाडामा बोधात्मक मनोविग्णानना विकासने वेग बेडो अपने जे चर्चा करवानी छे एक एवी कई बाबतो छे तो के के बोधन एटले के ापणा बुधिक्षमता वो बोधात्मक प्रक्रीय आओ आपने बहुधिक प्रक्रिया ओक एटली बधी करता हो ये चे, बोधात्मक अभिगम एटले शू, विचारणानों एटले शू, प्रतियायान एटले के संकल्पना शू चे, तर्क क्रिया, समस्या उकेल, निर्धारण, एटले के निर्णई प्रक्रिया, एट बधी शू चे, अने आनी अनो अर्थ सुचे, एनो स्वरुप सुचे, अने ए प्रक्रिया कई रिते कारिय करे छे ते आपने जाने सुू। हवे थोड़ा-थोड़ा नाम भारे-भारे लागे, ने अजहिना लागे, हो स्वभाविक वस्तू छे। परन्तु तमे जुआने डीट मां समझवानो प्रयत्न करो ने तो बहुँ इंट्रेस्टिंग वस्तू छे। काणके आपने आ बदू वर्तन करता जोई। जाने अजाने आपना थी आवस्तू थती जोई। बदाज करता होई, नोर्मल मांसो। तो हवे तमे एने एक वेग्नानी के प्रोजा पोछो, एक वैच्यारी के प्रोजा पोछो, कि तमे जे वर्तन करो छो, ए मनोविग्नानी परिभाशानी अंदर कई रिते मुक्वामा आवे छे। अने मनोविग्नाननों मोटो फाइदो ए छे, कि तमे एक वखत मनोविग्नानना मुद्धाओंने समझो छो, तियारे तमे व्यक्ती ने, तमारी आसपासना लोकोंने वधारे सारी रिते समझो छो। दाखला तरीके एक नोर्मल मानस तरीके आपणे एकोई दिवस इवस्तु प्रतिय सभान्ना होई ए, कि आव्यक्ती छे, एनुँ शरीर कईक जुदू करिया करे छे, अने मन छे, एक एक अलग करिया करे छे परन्तु मनोविग्नाना अभ्यास कई रापछी, आपणने इवस्तु समझाई, कि क्यारेक एवो पण बन्तु होई छे, कि मानस छे, ए शारीरिक रिते डिसिप्लिन माँ पोते जे जगे छे, तिया होई छे, परन्तु एनुँ मन जे छे, एक आइक जुदो तर्क करी रहिय छे, तो एनुँ ए जुदो तर्क छे, ए सामे खबर कें पड़ी जाए, तो तमने एनुँ एक उदा हरणापू, कि घणी बधी वखत एवो बन्तु होई तमे काई तमारा विचार मा हो, तमारा क्लास नी अंदर जे टीचर भणावता होई, एने इवस्तुनों अंदाह अंदर हो, कि आविएक टीचर थी, आध्वातो काम रही रही होई, तमने हो ततमारा तमारा टीचर थे थे तम ने होई जवाब देतो, और रात्यार्या चर्चा है करिए चे तो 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 ततत्त प्लच जाग थासो अने, तमने इंधासे, कि मने आं तमे थोत्वाई जासो, ब आपने जे काम करता था, एक काम मा एनू मन न थी. घणी बधिवखत एव बनतु है, कादी नोट पूरी करवानू किदू होई टीचरे, फरजी आत पने. तो सामेक एक बीजो सब्जेक्ट चलतो है, आपने पाच्छर बेठा होई है, उपर दाखला दरीके विग्नान चे, गुरु जी समझावेचे, और आपने उपर विग्नान नी चोपड़ी राखी देगे, और अंदर आपने जे नोट पूरी करवानी, जे मानी लोग जानवीदी दिये कि दूचे, बेठा बेठा आपने नी चे उतारो करता होई है, इतेज गुरु जी चे इविग्नान नो लखाऊता होई, आपने चे लखिये जे चीए, पौन आपने भीजावीशे नो लखिये चे, बढ़ण वानो जवात करिये चीए, तो इते खबर पड लखती नी बोधन प्रक्रिया, एतले कि बुद्धी ने लगती प्रक्रिया जे चे, एने समझे चे और एने अनुरूप वरतन करे चे, तमारा बधाज शिक्षकों चे, ए बधाज मनो विग्नान नो अभियास करी ने आईवा होई, और एमाई स्पेशेली बाढ मनो विग्न आइवा होई, एघले बधाने खबर होई, कि केवी रिते आपने आवस्तु झानी शक्किए चे, तो केवानी वाती हाती, कि맛 तम्हें बधिक प्रक्रिया, वो शरू करिये चे, एमां पेला वेला जौई है कि बोधन प्रक्रिया, वट इस बोधन अबोधन प्रक्रिया ए शुंग झें तो केके सामान्य रीते मनुष्य तरीके आपणे एक सक्रिय प्राणी छिय आपणे सावयमने सवारना बेठा होय तो राद सुधीमने मेठा रहिए एवुन ओ होय आपणे कैग ठलन-चलन करिये छि आपनी आसपास बनता बनावो औने खटनावो ने जानवानो औने समझवानो प्रयत्न करिये छिए। आपनी समस्याओने उकेल लाविये छिए। आउँ बनतु होई कि खटना कोई पन होई तो मगजनी अंदर खटना ने आपने सेट कर दी दिवोई। कि ओके आउँ कैक छे कोई सामान्य तमने सामान्य मा सामान्य उदहर नापू। कि कोई पन जग्याए तमे स्कूलना बिल्डिक मा आवो छो। तो एक रस्तो आगल नो छे एक रस्तो पाछल नो छे। एक रस्तो साइड मा पण छे। तो तमें चारे त्यां थी निकलो छो। त्यारे तम्हें जोव चोको के साइड मा थी निकडवानों एक रस्तो छे खरा तमारा मगजनी अंदरी माहीती स्टोर थेली छे क्यारे के वो बने चे के बेई रस्ता आगल पाछर ना बेई रस्ता बंद चे त्यारे तरतश तमारों मगजचे प्रक्रिया करीन के से कोके एक साइड माई रस्तो छे ओ त्या थी निकड़ी जवाई तो आ जे वस्तू जे छे ए सुन छे तो के के आपणा मन नी प्रक्रिया बताड़ी के आपणे एना आधारे भविशनी योजनाओपन करता हो इची है अने एटले एटिक्सन एटिक्सन स्मिथ अने हिल गाड आबधा बोधन नी सु प्रव्याक्या आपे छे के बोधन ए माहिती प्रक्रिया करण स्मृती प्रत्यक्षी करण जेवी मानसिक प्रक्रिया वो साथे जोड़ाएली बाबतो के जेनी मदत्ती व्यक्ती गिनान प्राप्त करी शके छे, समस्या उकेली शके छे अने भविश्यनी योजनापन बनावी शके छे कि सामान्यमा सामान्य उदारन छे का अपने बे त्रीजो दर्वाजो जोई ये त्यारे विचेर आवे कि बे इदर्वाजा बंधु वे तो आर दर्वाजानो उपयोग करवा जेवो खरा कि चुटनी दरम्यान तमें TV उपर कोई राज किया नेतानू भाषन छोई रहिया छो। आ नेताचे इए अलग-अलग सामाजिक चर्चाओ अने वर्त्मान पत्रों वगेरे द्वारा आवस्तु ओल्रेडी अमा बेटर चर्चामाँ छेजते। पक्षना कारिय करताओ छे ए नेताओना कारिय करती तमें अमुग हच्चुदी परिचित पण छो। आने सैध्धांतिकरिते तमें एवात्मा सहमत पण छो। परन्तु टोज ना नेताओने अमुग कारिय पसंद न थी। प्रस्ण, आफिल कर आप्ट, तो किड्या अंध्न प्रास्णुनि आउप्यार्णतुर। बदू तमें भेगू करशो औने निर्णे करशो तो हवे ए जोवानू छे के माहीतीनू प्रक्रिया करण एटले शू तो के के बाहरना जगत नी अंदर थी जे माहीती आपणे मले छे ए माहीती आपणे एमनेम नथी स्विकारी लेता तमें दाखला तरीके कोई वस्तु जोहो छो तो तमें सिधी स्विकारी नत लेख दाखो के आँ मच्छे तमें एमा फरी थी तमारी जूनी माहीतीनी साथे एने सर्खावो छो दाखला तरीके तमने अभ्यासनी अंदर केवामा आई वू होई तो तमें नुमा धोर्न नी अंदर शरीर विज्णान भैना छो त्यार तमने जहे माहीती यापीती इमाहीती तरह तरत तमें स्वोली करने आँ वू हो तो unnecess ये विश्लेक्षन छे ए विश्लेक्षन करी अने एनी अंदर फेरफार करी ने कोई निर्णई उपर पहुच ये तो ए जे प्रोसेसिंग छे ए प्रोसेसिंग एतले माहीतीनू प्रक्रिया करनू बरुबर छे अटली वस्तू तमने समझाई गई हशे आ बद्धी जवस्तू एटले के आ पाट शरू थियो त्यार थी लई अने अईयासु धीनू तमे आ वीडियो जोईलियो पछी तमारे वांचवानू छे तमे लोकानों मोटो प्रोब्लेम ही छे के तमे लोकों पाठ ने वांचता नती हुँ तमने जे पाठ समझावू छू ए पाठ सेंग जा पछ तमारे ए पाठ ने वांचवानों होई तम एने वांचसो तो तमने एने वधारे सारे रिते समझी शक्सो बरबर छे एटले अटलू त आटल्या माठ सी नाखो पाठ पाती थोड़ो कच भागत यार में लितो छे के अईयासु धीनू में तमने समझाईवू छे अटली वस् कर देफी तमने तमने येश्ण वांचसो बता समय वगरो को तमने वांट रखो प्लेवाएवर गरो तमने वांटे बने ऱ तमने एटारे वांटने वांट।